Download e admit card of PST PET event of constable GD examination, click here. आप सभी ने देख लिया होगा कि आपके सामने क्या लिखा हुआ है। जो ये लिखा हुआ है कुछ भी एडिटेड नहीं है। ऊपर देख सकते हैं सीआरपीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट का यहाँ पे मैं आप सभी को दिखा रहा हूँ और ये कैसे आपका डाउनलोड होगा, क्या होगा, क्या होने वाला है, पूरा कंप्लीट आप सभी को बताने वाला हूँ। लेकिन आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि बहुत ज़्यादा बवाल मत काटना, क्योंकि मैं इसके बारे में आप सभी को बताने वाला नहीं था, लेकिन फिर भी मैंने कहा मेरे जितने सब्सक्राइबर मुझसे कनेक्टेड हैं उन सभी को सबसे पहले ये इन्फॉर्मेशन मिलनी चाहिए और मैं आप सभी को ये सबसे पहले इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा रहा हूँ। बहुत सारे लोगों को बिलीव नहीं होगा, लेकिन जो लोग मुझसे पहले से कनेक्टेड हैं उन लोगों को अच्छे से पता है कि मैंने बहुत सारी चीज़ें आपको टाइम से पहले ही प्रोवाइड कराई हैं, चाहे आपका एडमिट कार्ड हो, चाहे आपकी आंसर की हो, सभी की लिंक आपको लगभग सबसे पहले प्रोवाइड हो जाती है हमारे चैनल से जो भी कनेक्ट है। तो सबसे पहली बात तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि इन फ्यूचर आने वाली हर एक अपडेट आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। तो अब चलिए चलते हैं आगे और यहाँ पे मैं आप सभी को जो बता रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप पूरी चीज़ें समझ लेनी है और पूरी चीज़ों को सुनना है थोड़ा ध्यान से। दिक्कत क्या होती है कि हम आधी अधूरी चीज़ों को सुनते हैं और उसके बाद कुछ भी जज करने लग जाते हैं और यही दिक्कत होती है कि फिर मुझे भी प्रॉब्लम होती है कि आपको कुछ भी चीज़ बताने से मतलब कोई फ़ायदा नहीं होता, नुकसान ज़्यादा होता है, सुनना बहुत पड़ जाता है। उसके बाद जब वो चीज़ रियल साबित हो जाती है तो उसके बाद तो आप तो निकल लेते हो कह के जो भी आपको कहना होता है। तो अपनी जो फ्रस्ट्रेशन है उसे थोड़ा सा दबा के रखना, क्योंकि जो जानकारी मिलने वाली है वो रियल और ऑथेंटिक है, उसमें कोई एक परसेंट भी डाउट नहीं है। अब चलिए चलते हैं जानकारी की तरफ। तो इससे पहले वीडियो को लाइक और शेयर कर दो, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से कर लो। आप सभी ने देख लिया होगा download e admit card of PST PET event of constable GD examination. अब बहुत सारे लोग C R P F dot G O V dot in पर जाके इसे सर्च करने की कोशिश करेंगे तो बेकार है, मत करना, क्योंकि आपको ये नहीं मिलने वाला। मैं आपको बता दूंगा कि कैसे आपको ये लिंक मिलेगी, जाके खुद चेक कर लेना, कंफर्म हो जाओगे। तो अब देखिए सबसे पहले चलता हूँ मैं सीआरपीएफ की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जिससे कि मैं आप सभी को दिखा देता हूँ कि देखिए बहुत सारे लोग यहाँ सीआरपीएफ की वेबसाइट पे आएंगे और यहाँ पे सर्च करेंगे, कहीं पे सर्च कर लेना, जो मैं आपको दिखा रहा हूँ वो आपको नहीं मिलेगा। जो मैं तरीका बता रहा हूँ उस तरीके को अगर आप फॉलो करोगे तो कंफर्म मिल जाएगा। अब चलते हैं। तो देखिए कोई भी एडमिट कार्ड या कुछ भी जब जारी होता है तो सबसे पहली बात आप सभी को बता दूं कि ये जो आपके एडमिट कार्ड जारी होंगे ना तो आपकी एसएससी की वेबसाइट पे मिलेंगे ना आपको सीआरपीएफ की पे, क्योंकि सीआरपीएफ इसके लिए नया डोमेन लेकर और नया डोमेन लेकर उस वाली वेबसाइट पे आपके जो एडमिट कार्ड होंगे वो अपलोड किए जाएंगे और वहीं से आपको जो अपने एडमिट कार्ड होंगे वो डाउनलोड करने होंगे। क्योंकि होता क्या है कि सर्वर बहुत डाउन हो जाता है, इसके बाद बहुत सारे कैंडिडेटों को दिक्कत आती है, इसी की वजह से एक नया सर्वर पे आपके एडमिट कार्ड डाउनलोड हो रहे हैं। तो वहीं से आपके एडमिट कार्ड डाउनलोड किए जाएंगे, वहीं सभी अपडेट होंगे, वहीं से पूरी जो अपडेट होगी आगे की वो आपको मिलेगी। अब इसके लिए सिंपल सा प्रोसीजर क्या करना है तो देखो मैं आप सभी को बता देता हूँ कि जो पहले से ही लिंक क्रिएट की हुई होती है उससे ही अपडेट करना होता है। कि जैसे मान के चलो पहले से दो की भर्ती चल रही है और जो 2018 का जो डाटा जहाँ पे डेटा जो अपडेट किया गया था उसी डेटा को चेंज करके अब आपका 2021 का जो डेटा होगा वो डाला जाएगा। तो उस पर जो काम है वो आपका स्टार्ट हो चुका है। उसी वेबसाइट को मैंने पूरी तरह से यहाँ पे निकाल लिया। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपके सामने दिखेगा ई एडमिट कार्ड of PST PET of constable GD examination 2018। अब 2018 से कंफ्यूज मत होना, क्योंकि जैसे कि मैंने आपको पहले ही क्लियर कर दिया कि 2018 का जो डाटा है जो ऑलरेडी एग्जिट पड़ा हुआ है, इसी को चेंज करके अब 2021 का जो डेटा है वो यहाँ पे अपडेट किया जाएगा। अगर आपको बिलीव नहीं है तो आप देखो C R P F dot G O V dot in पे जाके खुद जाके चेक कर लो। जब आप जाके चेक करोगे, मैंने रिक्रूटमेंट डिटेल्स में आके चेक कर रहा हूँ, तो आप खुद जाओ, देखो मैं आ गया रिक्रूटमेंट डिटेल्स में। जब जाके आप चेक करोगे तो आपको ये वाली जो इन्फॉर्मेशन जो मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, ये वाली आपको डिटेल्स कहीं नहीं मिलेंगी, क्योंकि ये जो मैं दिखा रहा हूँ बहुत सीक्रेट चीज़ आप सभी को दिखा रहा हूँ। इसके बाद नीचे आप देखेंगे कि यहाँ पे जो एडवर्टाइजमेंट नंबर वगैरह है वो सब 2018 वाली भर्ती का है और ये सारी चीज़ें चेंज होंगी क्योंकि इसे दोबारा से एक्टिवेट करके इस पर काम किया जा रहा है। और यहाँ पे 2021 का जो डेटा है वो उसे अपडेट यहाँ पे किया जा रहा है। जैसे ही आपका पूरे डेटा का जो काम कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद एक शॉर्ट नोटिस जारी होगा आपके एडमिट कार्ड जारी होने से पहले। पूरी इंफॉर्मेशन लेके ही मैं आप सभी को ये बता रहा हूँ। तो उससे पहले आपका एक शॉर्ट नोटिस जारी होगा। शॉर्ट नोटिस में आपको बताया जाएगा कि कब से आपके पीएसटी पीईटी कंडक्ट करवाए जाएंगे और आपको कंफर्म कर कर दिया जाएगा। उससे पहले ही आपके एडमिट कार्ड वगैरह जितनी और जो भी फॉर्मेलिटीज होंगी वो सब कंप्लीट कर ली जाएंगी। उसी के बाद आपको जो डेट होगी वो डेट डिक्लेयर करी जाएगी। तो यहाँ पे देखेंगे जैसे ई एडमिट कार्ड और PST PET constable GD examination 2018, तो इस वाली जब जैसे ही आप लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो मैं आप सभी को दिखा रहा था वो यहाँ पे डाउनलोड हो जाएगा। Download e admit card of PST PET event of constable GD examination, और नीचे जो आपको लिंक मिलेगी क्लिक here. अभी ये अपडेट नहीं है इसीलिए मैं इस लिंक को यहाँ से ओपन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि उसका कोई फायदा नहीं है, क्योंकि नए डोमेन आने के बाद ही उसी पे पूरा जो डेटा होगा वो सर्वर पे अपडेट होगा। अब आपको ये चेक कैसे करना है कि अगर आपको ये कंफ्यूजन है कि भाई आपको लग रहा है कि फेक है या कुछ भी है, क्योंकि बहुत सारे लोगों को लगेगा, मैं जानता हूँ, क्योंकि उनका कोई इलाज नहीं है, बट कोई दिक्कत नहीं है। जो रियलिटी है वो मैंने आप सभी को बता दिया कि आपका जो काम है वो बहुत तेज़ी से चल रहा है और इस पर पूरी तरह से काम स्टार्ट हो गया। आपके जो एडमिट कार्ड हैं वो बनाए जा रहे हैं कंप्लीट, और जो आपकी डेट है वो भी ऑलमोस्ट तैयार हो चुकी है, क्योंकि आपके एडमिट कार्ड वगैरह होते हैं वो कंप्लीट हो जाते हैं और उसके बाद सर्वर से पूरे की जो डेट होती है वो डेटा में अपडेट करके आपको दे दी जाती है। उससे पहले आपका शॉर्ट नोटिस वगैरह भी जारी कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे जैसे मैंने आप सभी को बताया एकदम ऑफिशियल वेबसाइट है, सारी चीज़ें देख सकते हैं। ऐसा नहीं है कि मैंने इसमें कुछ एडिट कर रखा हो, यहाँ पे देख सकते हैं सारी चीज़ें आपकी चल रही हैं प्रॉपर। तो यहाँ पे सब कुछ एज एट कोई नहीं, लेकिन मैं जो डेटा के अंदर थोड़ा सा जाके आप सभी को दिखा रहा हूँ जो कि नॉर्मली आप नहीं देख पाएंगे।
अब अगर आपको ये सारी चीज़ें देखनी है तो इसके लिए देखो, सबसे पहली बात तो मैं आप सभी को बता देता हूँ, लिंक मैं आप सभी को प्रोवाइड नहीं करा रहा हूँ, क्योंकि लिंक प्रोवाइड कराने से दिक्कत ये होगी कि बहुत सारे लोग डायरेक्टली जाके वहाँ पे विजिट करेंगे और इससे डेटा क्या है क्रैश हो जाएगा, और डेटा क्रैश होगा तो वेबसाइट में कुछ प्रॉब्लम आ जाएगी, तो फिर दिक्कत आ जाएगी। तो इसीलिए मैं आप सभी को एक चीज़ बता देता हूँ कि अगर आपको ये ट्राई करना है तो आप कर सकते हैं। सिंपली आप गूगल में जाओ, गूगल में जाने के बाद आपको वेबसाइट, जो कि मेरी वेबसाइट, अब ये मत कहना कि ऑफिशियल वेबसाइट की जगह अपनी वेबसाइट बता रहा है, भाई मेरी ही वेबसाइट है ये W W W dot study for dreams dot in. इस वाली वेबसाइट पे जाओ, triple W dot study for dreams dot in. Link नहीं प्रोवाइड कर रहा हूँ, मैं आपको क्लियर कर दिया। गूगल में जाके सर्च कर लेना study for dreams डॉट करोगे तो आप डायरेक्टली मेरी वेबसाइट पर विजिट कर जाओगे। तो जब मेरी वेबसाइट पे वहाँ पहुँचोगे तब जाके आपको वहाँ पे SSC GD physical admit card search कर लेना, अपने तरीके से सर्च कर लेना, क्योंकि यहाँ से आगे मैं आपको कुछ भी ऐसा नहीं बता रहा हूँ कि आपको वेबसाइट पे जाके कैसे सर्च करना है, क्योंकि मुझे पता बहुत ज़्यादा ट्रैफिक अगर चला गया तो मुझे भी दिक्कत होगी और उस वेबसाइट को भी दिक्कत हो जाएगी। तो मैं चाह रहा हूँ कि बहुत स्लो वहाँ पर ट्रैफिक जाए, जिससे कि पता भी ना चले कि यहाँ पर ज़्यादा ट्रैफिक आ रहा है। तो I hope कि आपको ये एकदम से क्लियर हो गया होगा कि गूगल पे जाकर आपको ये सर्च करना और उसमें SSC GD constable physical admit card उसमें डाल देना, तो आप सभी का एकदम से क्लियर हो जाएगा। और जो चीज़ें मैंने आप सभी को दिखाई हैं विद प्रूफ वहां पे आप सभी को दिख जाएंगी। ये जो जितना डेटा दिख रहा है मैंने क्लियर कर दिया, 2018 का ही अभी आपको दिखेगा। 2018 का जो डेटा है वो चेंज होने के बाद 2021 का डेटा इसमें अपडेट किया जाएगा, उसके बाद ही आपके जो एडमिट कार्ड होंगे वो ओपन होंगे। आप सभी को बता दें कि अगर आप मेरे सब्सक्राइबर हो, अगर आपने ये वीडियो देखी है तो गारंटी के साथ आप देख लेना कि आपके जो एडमिट कार्ड होंगे आपको सबसे पहले प्रोवाइड हो जाएंगे। लगभग आठ दिन पहले आप औरों से आठ दिन पहले अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर ले कर लोगे, और मैं आप सभी को इसकी जो लिंक होगी तुरंत प्रोवाइड भी करा दूंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन पर प्रेस कर लेना। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना, क्योंकि जितने लोग हमसे कनेक्टेड हैं उन सभी लोगों को इसके बारे में पता चलना चाहिए और सभी लोगों को इसकी जानकारी मिलनी चाहिए। और जो भी मैंने जानकारी दी है एकदम रियल और ऑथेंटिक है, एक परसेंट भी डाउट करने की ज़रूरत नहीं है, ये मैं गारंटी देता हूँ। बहुत ही जल्दी जो आपका शॉर्ट नोटिस है, जैसे आपका डेटा जो अपलोडिंग वाला काम कंप्लीट हो जाएगा उसके तुरंत बाद जो आपका शॉर्ट नोटिस है वो जारी हो जाएगा। तो छब्बीस मई सत्ताईस मई कब से आपका फिजिकल होना है, इस चक्कर में ना पड़ो। एग्जैक्ट जो डेटा है और जो नोटिस है जो आपका फिजिकल का, वो भी मैं आप सभी को बहुत ही जल्दी दिखा दूंगा जैसे ही मुझे मिलेगा, क्योंकि अभी बना ही नहीं है तो मिलने का तो कोई सवाल ही नहीं होता। तो जैसे ही बनेगा तुरंत उसके बाद आप सभी को प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि जितने बार लोग SSC GD कांस्टेबल के फिजिकल में इस पर पार्टिसिपेट करने वाले हैं वो सभी लोग अपनी तैयारी बहुत ही अच्छी तरीके से कर रहे होंगे। और मैं आप सभी को एक हिदायत देना चाहता हूँ कि सभी लोग अपनी तैयारी बहुत ही अच्छी तरीके से करते रहें, इस चीज़ के चक्कर में ना रहें कि आपका फिजिकल बहुत डिले होगा। तो ये इतनी हिंट I hope आप सभी के लिए काफ़ी है। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन पर प्रेस कर लेना। और जो वेबसाइट मैंने आप सभी को बताई है W W W dot study for dreams dot in, ये मेरी वेबसाइट है, मैं नहीं कह रहा हूँ ऑफिशियल वेबसाइट है। इसी वेबसाइट के माध्यम से मैंने आप सभी को वो लिंक प्रोवाइड कराई हुई है जहाँ से कि आप जाके चेक कर सकते हैं SSC GD constable physical admit card, तो वहाँ पे आप सभी को मिल जाएगा। सर्च वगैरह करने का भी ऑप्शन आप सभी को दिया गया है। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही, अगली वीडियो में मिलेंगे एक अच्छी सी इन्फॉर्मेशन के साथ। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।